हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू माई चैनल आपका आज मारे चैनल में फिर से स्वागते तो फ्रेंड्स उमीद है आप सब अच्छे होंगी तो आज हम फिर नई वीडियो के साथ आपके सामने आए हैं नंबर सिस्टा ओफ क्लास 9 एक्ससाइज नंबर 1.5 तो चलिए शुरू करते हैं शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है अगर आपको हमारी वीडियो पसंदारी तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइ करना ना भूलें और बैल ऑगन पर भी प्रैस जरूर करें तो फ्रेंट्स चलिए शुरू करते हैं देखिए फिर्स्ट क्लासिफाइदा फॉलविंग नंबर ऐज़ेंगर राइशनल और इर्रेशनल नंबर two.two.three And नंबर है और रूट फाइड क्या है आपका एक इरेशनल नंबर तो फ्रेंड्स अगर आपको यह पता होना चाहिए कि एक रेशनल नंबर होता है और दूसरा इरेशनल नंबर अगर कोई भी साइन होता है इन्टू, डिवाइड, माइनस या एडिशन अगर कोई रेशनल नंबर इन सब साइनों के साथ रेशनल नंबर के साथ जूडता है तो ओल्वेज आंसर रेशनल ही आता है तो it is irrational number क्योंकि एक rational number से एक irrational number negative sign में show हो रहा है तो it is answer irrational इसमें question में पूछाता कि classify कीजिए कि कौन सा rational है और कौन सा irrational है second देखिए आपका question है आपका 3 plus root 23 minus 23 root में तो हम सबसे पहले bracket का solution करेंगे तो root 23 minus 23 अब देखिए एक positive है एक negative है तो यह cancel हो जाती है तो हमारा क्या बचा 3 जो की एक rational number है it is answer next आपका है third question देखिए 2 upon 7 root 7 upon root 7 तो आपने देखा कि इसमें rational number भी है और irrational number भी है तो देखिए root 7 से root 7 cancel हो जाता है तो हमारा बचा 2 upon 7 तो means यह दोनों एक rational number है लेकिन divide में है तो क्या होगा देखिए तो आपको दिख रहा है 2 और 7 दोनों ही एक rational number है तो it is answer rational number understand next देखिए fourth question है आपका one upon root 2 तो एक हमारा जो है one rational number है और जो इससे divide में है वो एक irrational number है तो आपने देखा कि एक rational number जब divide होता है irrational से तो हमारा वो show होता है irrational number it is answer irrational understand next है आपका देखिए fifth question fifth question है आपका two pi तो two हमारा एक rational number है और pi हमारा एक rational number है तो आपने क्या देखा दोनों इंटू में आ रहे हैं तो इसका मतलब हुआ कि ये irrational को show करेगा it is answer तो देख चलिए second question पर चलते हैं तो friends चलिए second question देखते हैं simplify each of the following expressions three plus root three and two plus root three तो इसका में इंस है जो इन दोनों के बीच में sign नहीं है तो हम into का sign मानते हैं जब bracket के अंदर कोई digit होती है second b और first b तो sign हम multiply का show करेंगे तो देखिए three की into करेंगे पहले last वाली two plus root two में और plus root three की into करेंगे two plus root two में तो देखिए three into two हो जाएगा हमारा six plus three की into करेंगे अगर three root two आ जाएगा root two में अगर into करेंगे ऐसे ही अगर हम देखिए कि two की into करेंगे हमें root three में तो two root three plus root three into root two क्या होगा root three into root two इस तरीके से हम लिखेंगे तो देखिए अब six तो और कोई है नहीं इस तरीके का root three sorry three into root two plus two root three plus root six it is answer अब हम second देखेंगे question हमारा second क्या है second हमारा है three plus root three and three minus root three आप एक formula देखिए a plus b और a minus b क्या होता है आपका a square minus b square तो हम इसी form में इस question को solve करेंगे तो a हमारा हो गया three और b हमारा हो गया root three तो देखिए a का square minus b का square हमारा क्या बन जाएगा three का square minus root three का square three three जा nine minus जब root three की उसी digit से दुबारा हम into करते हैं तो उसका root हट जाता है तो three आ जाएगा तो nine minus three is equal to six it is answer अब देखिए third question पे आते हैं third है हमारा root five plus root two का whole square आपने एक formula पढ़ा होगा a plus b का whole square हमारा क्या होता है a square plus b square plus two a b तो देखिए two a b की form में हम इसको लिखेंगे a की जगे पे हमारा है root five and b की जगे पे हमारा है root two तो देखिए root five का whole square plus root two का whole square plus two into a क्या है root five है और b क्या है root two तो हमने a square plus b square plus two a b की form में इसको लिखा तो आप देख रहे हैं आगे हम solve करेंगी root five into root five होगे हमारा five plus root two into root two होगे हमारा two and plus two का two two into root five होगे हमारा root ten तो हमारा answer क्या है five plus two is equal to seven plus two root ten is equal to answer next है आपका fourth question की अगर हम बात करें तो fourth question है हमारा root five minus root two and root five minus root two means दोनो negative sign में शो हो रहे हैं तो हम क्या लिख सकते हैं इसको a minus b और a minus b यानि की a minus b का whole square और a square plus b square minus two a b इसका formula होता है तो friends अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज लाइक, share and comment अगर आप चैनल पर नहीं है तो प्लीज सब्सक्राइब तो बनता है और bell eigen पर press करना ना भूले तो चलिए इस question का solution देखते हैं इसे हम जो हमारा question है इसे हम a और b की form में लिखेंगे तो हमारा क्या आएगा root 5 का square plus root 2 का whole square minus 2 into root 5 and root 2 root 5 into root 5 होगे 5 plus root 2 into root 2 होगे हमा 2 minus 2 into root 5 होगे 10 5 plus 2 is equal to हमारा आया 7 minus 2 root 10 it is answer देखी friends अभी हमने आपको एक fourth part करा है उसमें दोनो negative sign थे लेकिन अगर हमारा question fourth इस type से आ जाता root 5 minus root 2 and bracket में root 5 plus root 2 means sign change हो को हम क्या करेंगे एक तो तरीका यह होता है कि identity लगा देंगे इसमें हम a plus b और a minus b की तो अगर ऐसे identity याद भी नहीं है देखी आपको मैं two rules बताती हूँ root 5 की into करेंगे root 5 plus root 2 में और minus root 2 की करेंगे root 5 plus root 2 में means one by one हमने secondly से multiply करने का यह तरीका आपको पता है देखी root 5 की root 5 में करेंगे तो 5 plus root 5 into root 2 minus root 5 की into करेंगे root 5 में and minus root 2 into root 2 हो गया हमारा 2 तो देखे यह positive और यह negative दोनों कट गए हमारे तो 5 minus 2 is equal to 3 first आपका तरीका यह रहा अगर हम हमारी identity याद है तो हम क्या करेंगे direct root 5 minus root 2 and root 5 plus root 2 की identity देखे a minus b and a plus b तो इसके identity क्या होती है a square minus b square तो देखे हम इसकी form में लिखेंगे a की जगे पे हमारा root 5 है और b की जगे पे हमारा root 2 है तो हमने क्या लिखा root 5 का square minus root 2 का whole square is equal to 5 minus 2 is equal to 3 तो आपने देखा इधर भी 3 है और इधर भी means अगर आप identity याद है तो identity से भी solve कर सकते हैं अगर आपको identity याद नहीं है तो भी आप वही तरीके से इंटु करके भी solve करेंगे same answer होगा तो friends अमीद्या आप सब कोई वीडियो अच्छे लगे होगी please like, share and comment thanks for watching my video लादयो अर्व है कर दो में जबूआख करी छी एड़ एंट रर्वेश कर लादya इंटू रर्वा जयो अर्भाण करके अर्यों SYestaking अर्वेस य सबना Katakat immigration